Hello, this is doctor Rupinder Kaur. Welcome to Physio Lectures. अब लास्ट की जो कुछ वीडियोस है उसमें हमने hip joint के बारे में पूरा पढ़ा। जितनी भी अभी तक वीडियोस थी उसमें hip joint biomechanics के बारे में भी पढ़ा। तो ये जो वीडियो है इसमें कुछ hip joint से रिलेटेड टेस्ट है। सबसे पहले जो है FABER Patrick test, जो hip pathology के लिए करते हैं जानने के लिए, और सेकंड जो है FADDIR test, जिसमें anterior apprehension test and posterior apprehension test, जो labral tear के लिए है या लेब्रल पैथोलॉजी के लिए है। तो एक एक करके मैं तीनों टेस्ट आपको बताऊंगी। सबसे पहले अभी जो करना है वो है FABER Patrick test. अब इसमें F मतलब flexion, AB मतलब एबडक्शन और ER मतलब एक्सटर्नल रोटेशन। FABER test जो है इसका ही दूसरा नाम जो है वो jenson test भी है। तो अभी किस तरह से करना है वो मैं आपको बताऊंगी। अब जो है FABER Patrick test, उसमें सबसे पहले जो है ये जो है हिप फ्लेक्शन 90-90 डिग्री तक फ्लेक्शन किया, फिर उसके बाद एबडक्शन और एक्सटर्नल रोटेशन। अब जो है इसमें यहाँ से जो है स्टेबलाइज किया और ये जो नी है इसे नीचे लेके जाना है। तो अगर ये नी जो है वो नीचे जा रही है या फ्लोर के पैरेलल ही है तो उसे जो है टेस्ट नेगेटिव होगा। अगर ये नी इसी तरह से ऊपर रहती है और इसे नीचे करते हैं पर नहीं जाती है तो टेस्ट जो है पॉजिटिव होगा। और पॉजिटिव टेस्ट इस तरह से ये जो है पॉजिटिव टेस्ट में इंडिकेट करता है कि या तो hip joint pathology हो सकती है या तो SI joint sacroiliac joint pathology हो सकती है। थर्ड है कि इलियोसॉस स्पाज्म भी हो सकता है। तो तीन चीजें इसमें हो सकती है। अब जो नेक्स्ट टेस्ट है वो labral tear के लिए है। सबसे पहले जो है एंटीरियर लेब्रल के लिए है, उसे anterior apprehension test and FADDIR test बोलेंगे। सबसे पहले क्या करना है कि hip joint और ये नी जॉइंट 90-90 डिग्री फ्लेक्शन पे होगा। अब स्टार्टिंग पोजीशन में क्या करना है कि स्टार्टिंग पोजीशन में जो है इसे इस तरह से बाहर की तरफ रखना है। अब इसमें क्या होना चाहिए, फ्लेक्शन, फिर एडक्शन और जो साथ में इंटरनल रोटेशन, इस तरह से ये जो है मूव किया। तो स्टार्टिंग में इस तरह से हमने रखा था। अब फिर जब एंडिंग पोजीशन है उसमें फ्लेक्शन, एडक्शन, इंटरनल रोटेशन।
अगर इसमें जो है पेन हो रहा है तो एंटीरियर labral tear होगा और इसे anterior apprehension test बोलेंगे। अब नेक्स्ट जो है वो है पोस्टीरियर labral tear. अब पोस्टीरियर labral tear में इसी का उल्टा करना है। इसमें जो एंडिंग पोजीशन थी वही जो है पोस्टीरियर labral tear की स्टार्टिंग पोजीशन होगी इस तरह से, और फिर जो है इसमें जो है एबडक्शन थोड़ा सा और इस तरह से लेके जाना है। अगर जो है इस मोमेंट में last end range of motion में अगर पेशेंट को पेन होता है तो इसका मतलब है पोस्टीरियर labral tear है और इसे जो है पोस्टीरियर apprehension test बोलेंगे। तो ये थे तीन टेस्ट hip joint के। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आपको hip joint के बारे में और जानना हो तो मेरे चैनल पे जाएं, वहाँ पे hip joint biomechanics की पूरी प्लेलिस्ट है, तो आपने उसमें हिप रिलेटेड सारे टॉपिक्स देख सकते हैं। और अगर आपको कोई भी टॉपिक सजेस्ट करना हो तो कमेंट सेशन में बता सकते हैं। और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.